स्वागत करते हैं दोस्तों आपका हमारे इस नए वीडियो में। दोस्तों आज के वीडियो में हम बात करने वाले हैं नवोदय विद्यालय समिति के वेरियस पोस्ट 2024 के online form fill up process के बारे में। दोस्तों फॉर्म को कैसे फिल करेंगे आपको प्रत्येक बिंदु को समझाते हुए फॉर्म फिल करके दिखाएंगे ताकि आपसे फॉर्म भरने में कोई भी गलती ना हो। सबसे पहले दोस्तों कुछ जरूरी बिंदु पर ध्यान देंगे, जैसे कि इस नोटिफिकेशन पे तो मैं यहाँ पे डाउनलोड करके रखा हूँ, आपको शॉर्ट में कुछ बता देता हूँ, उसके बाद फॉर्म फिल करके दिखाऊंगा। दोस्तों जब आप नोटिफिकेशन में आएंगे तो सबसे पहले यहाँ पे देखेंगे इंपॉर्टेंट डेट में बाईस तीन दो हज़ार चौबीस से फॉर्म फिलअप स्टार्ट हो गई है, जो कि तीस चार दो हज़ार चौबीस तक चलेगी, इसकी अंतिम तिथि है। यदि दोस्तों मान लीजिए फॉर्म फिल करने में आपसे कोई गलती हो जाती है तो यहाँ करेक्शन भी दिया गया है। करेक्शन का टाइम दो पाँच दो हज़ार चौबीस से लेकर चार पाँच दो हज़ार चौबीस के बीच में आप करेक्शन भी कर सकते हैं। उसके बाद दोस्तों स्क्रॉल करके थोड़ा सा आगे बढ़ेंगे तो यहाँ पे देखेंगे आपको पोस्ट देखने को मिलेगी, जैसे कि यहाँ पे मल्टीपल पोस्ट है, जैसे कि देखेंगे फीमेल स्टाफ नर्स का भी है और यहाँ पे देखेंगे असिस्टेंट सेक्शन ऑफिसर से लेके यहाँ पे मल्टीटास्किंग स्टाफ तक का यहाँ पे पोस्ट है। तो यहाँ पे कई सारे वेरियस पोस्ट हैं जिसको कि आप यहाँ पे देख सकते हैं। और दोस्तों यहाँ पे यदि आप मान लीजिए फीमेल स्टाफ नर्स का फॉर्म भरते हैं तो टोटल इसकी जो फीस है general E W S O B C का पंद्रह सौ है और यहाँ पे जो नॉन मेडिकल यहाँ पे वो है पोस्ट है ये एक हज़ार रुपये फ़ीस है यहाँ पे, ठीक है, जनरल का। उसके बाद एस सी एस टी का पाँच सौ रुपये फ़ीस है। स्क्रॉल करके दोस्तों अब आगे बढ़ेंगे आप तो और भी कुछ जानकारी आपको यहाँ पे देखने को मिल जाएगी। तो आप अपने अकॉर्डिंग एक बार अच्छे से फॉर्म फिलअप से पहले अच्छे से ध्यानपूर्वक पढ़ लीजिएगा, समझ लीजिएगा, उसके बाद ही फॉर्म को भरिएगा। मैं पूरा दोस्तों पढ़ के बताऊंगा नोटिफिकेशन को, तो वीडियो काफ़ी लंबा जाएगा। तो चलते हैं आपको फॉर्म फिलअप प्रोसेस पर लेके। चैनल पर नए होंगे तो सब्सक्राइब कर लीजिएगा। अब दोस्तों देखिए फॉर्म फिल करने के लिए आ जाएंगे यहाँ पे ऑफिशियल वेबसाइट में। यहाँ देखेंगे न्यू कैंडिडेट रजिस्टर्ड here लिखा हुआ है, तो सिंपल इस पर आप क्लिक करेंगे। अब जैसे ही क्लिक करेंगे आपके सामने कुछ इस प्रकार से कुछ जानकारी शो करेगी जिसको कि आप पढ़ सकते हैं, नहीं तो आप इसको छोड़ दीजिए, नहीं पढ़िए। स्क्रॉल करके नीचे आएंगे, ठीक है। उसके बाद देखेंगे यहाँ चेक बॉक्स मिलेगा, चेक बॉक्स पे टिक करेंगे, सबमिट वाले ऑप्शन पे क्लिक कर देंगे। अब दोस्तों क्लिक करते ही यहाँ देखिए आपको लॉगिन करना पड़ेगा, तो आप यहाँ पे मेरे पास आधार नंबर है, आधार कार्ड से भी आप लॉगिन कर सकते हैं। यदि मान लीजिए यहाँ पे डिजी लॉकर है तो डिजी लॉकर से भी कर सकते हैं, और डिजी लॉकर आप नहीं बनाए हैं तो यहाँ से आप बना भी सकते हैं। तो अपने अकॉर्डिंग यहाँ पे आप चूज़ कर लीजिएगा। तो सबसे आसान रहेगा आधार कार्ड को यहाँ पे चूज़ कर लेंगे, सबसे ऊपर है मेरे पास आधार कार्ड है, चूज़ करेंगे। उसके बाद यहाँ आधार कार्ड नंबर को फिल करेंगे और जनरेट ओटीपी के ऑप्शन पे क्लिक कर देंगे। अब दोस्तों आपके आधार कार्ड से जो मोबाइल नंबर लिंक होगा उस पर एक ओटीपी जाएगा, उस ओटीपी को यहाँ पे फिल करिएगा और वैलिडेट ओटीपी के ऑप्शन पे क्लिक करेंगे। क्लिक करते ही दोस्तों यहाँ पेज देखिए लोडिंग लेगा और आपकी सारी जानकारी यहाँ पे आधार कार्ड के थ्रू खुल के आ जाएगी, आपका नाम, डेट ऑफ बर्थ वगैरह, पिता का नाम, तो यहाँ पे सब शो करेगा, ठीक है। स्क्रॉल करके आगे बढ़ेंगे तो यहाँ देखिए फादर्स नेम का ऑप्शन मिलेगा, यहाँ पे पिताजी का अपने नाम फिल करिएगा। मदर्स नेम का यहाँ पे ऑप्शन मिलेगा आपको, यहाँ पे माताजी का नाम फिल कर दीजिएगा। डेट ऑफ बर्थ आपका पहले से शो करेगा आपके आधार कार्ड की जानकारी के अनुसार। उसके बाद जेंडर भी आपका पहले से यहाँ पे सिलेक्ट रहेगा।
कैटेगरी अपना यहाँ पे चूज़ कर लेंगे, जनरल हैं, ई डब्ल्यू एस हैं, ओ बी सी हैं, एस सी एस टी हैं, तो जो होंगे अपने अकॉर्डिंग यहाँ पे चूज़ कर लीजिएगा। अब यहाँ पूछेगा are you ex serviceman, आप एक्स सर्विसमैन होंगे तो यहाँ पे यस और नो में जवाब देंगे। आगे देखिए बढ़ेंगे, यहाँ पे दिया है are you a regular employee of, तो यहाँ पे क्लिक करेंगे तो आप एन वी एस या तो सेंट्रल गवर्नमेंट, स्टेट गवर्नमेंट या तो इनमें से किसी का भी डिपार्टमेंट के जो है कर्मचारी होंगे तो यस नो में यहाँ पे जवाब देंगे, नहीं तो नहीं होंगे तो none of the above choose कर लीजिएगा। ईमेल एड्रेस यहाँ फिल करेंगे, कंफर्म ईमेल एड्रेस में दोबारा से ईमेल आईडी को फिल करेंगे। यहाँ मोबाइल नंबर का ऑप्शन मिलेगा आपको, मोबाइल नंबर यहाँ पे एंटर कर दीजिएगा। कंफर्म मोबाइल नंबर में दोबारा से मोबाइल नंबर को एंटर कर देंगे। उसके बाद यहाँ देखेंगे अल्टरनेट कॉन्टैक्ट नंबर दिया है तो यहाँ पे है तो दे सकते हैं, नहीं तो इसको आप छोड़ सकते हैं। आइडेंटिटी टाइप पे क्लिक करेंगे, सेलेक्ट के ऑप्शन पे क्लिक करेंगे। बैंक पासबुक है, ड्राइविंग लाइसेंस है, जो होगा इसमें से सिलेक्ट कर लीजिएगा। कुछ नहीं है तो यहाँ पे other valid government identity card with photograph को सिलेक्ट कर लीजिएगा। आइडेंटिटी कार्ड नंबर में अपने आधार कार्ड का नंबर यहाँ पे दे दीजिएगा। उसके बाद आगे बढ़ेंगे, यहाँ पे देखिए पूछेगा if you P W D candidate, यानी कि आप दिव्यांग कैंडिडेट होंगे तो यहाँ पे यस और नो में जवाब दीजिएगा। उसके बाद देखेंगे यहाँ पे आपको कॉरस्पॉन्डेंस एड्रेस का ऑप्शन मिलेगा। यहाँ पे परमाइश नंबर नेम में अपने विलेज का नाम यहाँ पे लिख दीजिएगा। उसके बाद देखेंगे सब लोकेलिटी का ऑप्शन है, यहाँ पे अपने पोस्ट का नाम लिख दीजिएगा। लोकेलिटी यहाँ पे आपको दिखाई देगा, लोकेलिटी में अपने गांव का नाम लिख सकते हैं। उसके बाद यहाँ पे कंट्री देखेंगे आपका इंडिया पहले से सिलेक्ट रहेगा। अब देखेंगे स्टेट का ऑप्शन है, सेलेक्ट पे क्लिक करके अपने स्टेट को यहाँ से चूज़ कर लीजिएगा। उसके बाद डिस्ट्रिक्ट का ऑप्शन मिलेगा आपको, यहाँ पे क्लिक करके अपने ज़िले को यहाँ से सेलेक्ट कर लेंगे। यहाँ देखेंगे पिन कोड का ऑप्शन मिलेगा आपको, पिन कोड यहाँ पे एंटर करेंगे। उसके बाद दोस्तों ऊपर का पता आपका अगर परमानेंट होगा तो यहाँ चेक बॉक्स पे टिक करेंगे तो नीचे ऑटोमेटिक फिल हो जाएगा। स्क्रॉल करके आगे बढ़ेंगे, यहाँ पासवर्ड का ऑप्शन मिलेगा, पासवर्ड यहाँ पे बना लेंगे आठ से लेकर तेरह कैरेक्टर के बीच का। मैं स्क्रीन पे मेंशन कर दे रहा हूँ, इस प्रकार का पासवर्ड आप बना सकते हैं। उसके बाद देखेंगे यहाँ पे कंफर्म पासवर्ड का ऑप्शन है, कंफर्म पासवर्ड में दोबारा से उसी पासवर्ड को फिल करिएगा। सिक्योरिटी क्वेश्चन का ऑप्शन है, सेलेक्ट के ऑप्शन पे क्लिक करेंगे। यहाँ से अब एक क्वेश्चन सेलेक्ट कर लेंगे जो आसान होगा। सिक्योरिटी आंसर में उसका आंसर यहाँ पे लिख देंगे। उसके बाद यहाँ पे सिक्योरिटी पिन में इस जो कैप्चा शो कर रहा है, कैप्चा को फिल करेंगे, चेकबॉक्स पे टिक करके सबमिट के ऑप्शन पे क्लिक करेंगे। दोस्तों जैसे ही सबमिट करेंगे यहाँ आपकी सारी जानकारी शो करेगी जो अभी अभी आपने फिल किया है। उसके बाद यहाँ पे सभी के आगे चेकबॉक्स पे टिक करिएगा, डी ओ बी से लेकर मोबाइल नंबर, ईमेल आईडी। उसके बाद I agree check box पे टिक करिएगा। ऊपर में कोई गलती होगा तो एडिट कर सकते हैं यहाँ से, नहीं तो सबमिट एंड सेंड ओटीपी के ऑप्शन पे क्लिक कर क्लिक करेंगे। अब दोस्तों आपके यहाँ पे देखेंगे ईमेल आईडी पे एक ओटीपी जाएगा, उस ओटीपी को यहाँ पे फिल कर देंगे। फिल करने के बाद ये जो कैप्चा आपको शो कर रहा है, इस कैप्चा को यहाँ फिल करके सबमिट वाले ऑप्शन पे क्लिक करेंगे। जैसे ही सबमिट करेंगे यहाँ देखिए आपका रजिस्ट्रेशन कंप्लीट होएगा। आपके ईमेल आईडी पे आपका रजिस्ट्रेशन नंबर जाएगा।
एप्लीकेशन नंबर में उस रजिस्ट्रेशन नंबर को फिल कर दीजिएगा। उसके बाद जो पासवर्ड आपने अभी भी बनाया है उस पासवर्ड को फिल करेंगे। ये जो कैप्चा दिख रहा है कैप्चा को फिल करके सबमिट वाले ऑप्शन पे क्लिक कर देंगे। सबमिट करते ही दोस्तों आपका डैशबोर्ड यहाँ पे इस प्रकार से खुल जाएगा। उसके बाद कंप्लीट एप्लीकेशन फॉर्म के ऑप्शन पे क्लिक करेंगे। क्लिक करते ही अब देखेंगे यहाँ पे अप्लाई पोस्ट का आपको ऑप्शन मिल जाएगा। यहाँ पे मल्टीपल पोस्ट है, मल्टीपल चॉइस आप कर सकते हैं। तो यहाँ पे देखेंगे जैसे आप किसी पर भी चेक बॉक्स पर टिक करेंगे तो उसके बारे में यहाँ पे जानकारी शो करेगी। इसके लिए आपके पास क्वालिफिकेशन क्या होनी चाहिए, एक्सपीरियंस भी मांगा है, वो सारी जानकारी आपको यहाँ पे देखने को मिल जाएगी। तो अपने अकॉर्डिंग जिस पद के लिए भी आप एलिजिबल होंगे यहाँ पे क्लिक करके देख सकते हैं, उसके बारे में पढ़ सकते हैं। जैसे बीएससी नर्सिंग के लिए आप करना चाहते हैं तो यहाँ पे देखिए बीएससी नर्सिंग होना चाहिए और मिडवाइफरी में आपका रजिस्ट्रेशन भी होना चाहिए स्टेट काउंसलिंग में, ठीक है। तो यहाँ से आप देख सकते हैं। तो अपने अकॉर्डिंग यहाँ पे अपने पद को चॉइस कर लीजिएगा, मल्टीपल चॉइस आप कर सकते हैं। तो यहाँ पे जैसे देखिए मैं मल्टीटास्किंग स्टाफ को चूज़ कर लिया तो यहाँ पे हाई स्कूल पास मांग रहा है, ठीक है। उसके बाद आगे बढ़ेंगे, यहाँ पे देखिए दिया है working, are you a working contract daily basis पे आप NVS में एम्प्लॉय हैं तो यहाँ पे यस और नो में जवाब दीजिएगा। उसके बाद I agree check box पे टिक करेंगे, सेव एंड नेक्स्ट करके आगे बढ़ेंगे। आगे बढ़ते ही दोस्तों यहाँ देखेंगे कुछ इस प्रकार से आपका जो है जानकारी शो करेगी, पर्सनल इन्फॉर्मेशन, जिसको कि आप यहाँ पे देख सकते हैं। अब उसके बाद देखेंगे यहाँ पे नेशनलिटी आपको दिखाई देगा तो क्लिक करके यहाँ से इंडियन को चूज़ कर लेंगे। उसके बाद मैरिटल स्टेटस पे क्लिक करेंगे, मैरिड है अनमैरिड है अपने अकॉर्डिंग चूज़ कर लीजिएगा और यहाँ से सेव एंड नेक्स्ट करके आगे बढ़ जाइएगा। आगे जैसे बढ़ेंगे अब देखिए आपका डाटा सेव सक्सेसफुल हो जाएगा। उसके बाद आपका यहाँ पे कम्युनिकेशन जानकारी शो करेगी, जो कि आपका एड्रेस यहाँ पे शो करेगा, जिसको मैं ब्लर करके रखा हुआ हूँ। यूट्यूब के गाइडलाइन के अनुसार ये गलत है, इसलिए मैं दिखा नहीं सकता इसको। उसके बाद दोस्तों यहाँ पर लिखेंगे अल्टरनेट कॉन्टैक्ट नंबर है तो दे सकते हैं, नहीं तो छोड़ सकते हैं इसको। टाइप ऑफ प्लेस, तो यहाँ आप रूरल क्षेत्र में रहते हैं या अर्बन, तो अर्बन शहरी क्षेत्र हो गया, रूरल आपका ग्रामीण हो गया, तो अपने अकॉर्डिंग यहाँ से चूज़ कर लीजिएगा। उसके बाद दोस्तों यहाँ से सेव एंड नेक्स्ट करके आगे बढ़ जाइएगा। आगे बढ़ेंगे, डाटा आपका सेव सक्सेसफुल हो जाएगा। अब देखिए क्वालिफिकेशन डिटेल के ऑप्शन पे आ जाएंगे। एग्जाम डिप्लोमा पास्ट में यहाँ पे सबसे पहले हाई स्कूल की जानकारी देंगे, हाई स्कूल यहाँ पे लिख दीजिएगा। लिखने के बाद यहाँ पे देखेंगे पासिंग एंड मंथ का ऑप्शन मिलेगा, क्लिक करके यहाँ पे मंथ को चूज़ कर लेंगे और पासिंग ईयर यहाँ से क्लिक करके चूज़ कर लीजिएगा किस सन में आपने हाई स्कूल पास किया है, ठीक है। इस प्रकार से चूज़ कर लेंगे। उसके बाद देखेंगे यहाँ पे बोर्ड यूनिवर्सिटी, तो यहाँ पे बोर्ड को लिख देंगे, जिस भी बोर्ड से पास होंगे, CBSE board, UP board, Bihar board, जो भी बोर्ड आपका होगा यहाँ पे बोर्ड का नाम लिख दीजिएगा। यहाँ पे हाई स्कूल का रोल नंबर फिल करना है। उसके बाद मार्क परसेंटेज में कितना परसेंट आप हाई स्कूल में पाए हैं उसको फिल कर देंगे।
फिल करने के बाद दोस्तों अब देखेंगे यहाँ पे आपको प्लस का निशान मिलेगा, प्लस के निशान पे क्लिक करके यहाँ पे इंटरमीडिएट की जानकारी दे सकते हैं। तो जो जैसा पद आप चूज़ किए हैं उस हिसाब से आप प्लस के आइकन पे क्लिक करके जानकारी बारी बारी से दे सकते हैं। जैसे हाई स्कूल का दे देंगे, इंटर का दे देंगे, उसके बाद ग्रेजुएशन का दे सकते हैं। तो इस प्रकार से प्लस के आइकॉन पे देके आप अपने पद के अनुसार जानकारी दे दीजिएगा, ठीक है। उसके बाद यहाँ पे देखेंगे I agree check box पे टिक करिएगा, सेव एंड नेक्स्ट करके आगे बढ़ जाइएगा। अब जैसे ही सेव एंड नेक्स्ट करेंगे, अब यहाँ पे देखिए आप आ जाएंगे एक्सपीरियंस डिटेल पे। तो यहाँ पे एक्सपीरियंस है तो यस करेंगे, यानी जिस पद के लिए एक्सपीरियंस मांगा है वो कैंडिडेट यहाँ पे यस करके जानकारी को दे देंगे एक्सपीरियंस का, जिसमें नहीं मांगा है नो कर देंगे। सेव एंड नेक्स्ट करके आगे बढ़िएगा, डाटा सेव सक्सेसफुल हो जाएगा। अब यहाँ पे देखिए आपको एग्जाम सेंटर चूज़ करना है, तीन एग्जाम सेंटर चूज़ करना है। तो यहाँ पे सेलेक्ट पे क्लिक करके अपने स्टेट को यहाँ से चूज़ कर लीजिएगा। अब यहाँ पे देखेंगे पेज लोडिंग लेगा, यहाँ पे अपने उस ज़िले को चूज़ कर लीजिएगा जहाँ आप एग्जाम देना चाहते हैं। सेम प्रोसेस है, यहाँ पे तीनों को यहाँ पे बारी बारी से चूज़ कर लेना है। उसके बाद फिर प्रदेश को चूज़ करेंगे, यहाँ से डिस्ट्रिक्ट को चूज़ कर लीजिएगा, फिर यहाँ पे स्टेट को चूज़ करेंगे, उसके बाद डिस्ट्रिक्ट को चूज़ कर लेंगे। तो तीनों एग्जाम सेंटर यहाँ पे आप दे सकते हैं। उसके बाद सेव एंड नेक्स्ट करके आगे बढ़िएगा। सेव एंड नेक्स्ट करते ही दोस्तों डाटा सेव सक्सेसफुल हो जाएगा। अब आ जाएंगे आप अपलोडिंग के ऑप्शन पे। यहाँ पे 10 से लेकर 200 के बी के बीच का फोटो अपलोड करना है, 4 से लेकर 30 के बी के बीच का सिग्नेचर। यहाँ पे कैटेगरी सर्टिफिकेट अपलोड करेंगे, E W S general, E W S और O B C S C S T वाले लोग यहाँ पे कैटेगरी सर्टिफिकेट अपलोड करेंगे पी डी एफ फॉर्मेट में 50 से लेकर 300 के बी के बीच का। उसके बाद यहाँ पे थंब अपलोड करेंगे 10 से लेकर 200 के बी के बीच का। चलिए मैं यहाँ पे अपलोड करता हूँ, उसके बाद आगे प्रोसेस दिखाता हूँ। यहाँ दोस्तों मैं अपलोड कर चुका हूँ, सेव एंड नेक्स्ट करके आगे बढ़िएगा। अब यहाँ पे देखिए मोबाइल नंबर वेरीफाई का ऑप्शन मिलेगा, कैप्चा को फिल करके सेंड ओटीपी पे क्लिक करेंगे तो आपके मोबाइल पे ओटीपी जाएगा। ओटीपी को फिल करके वेरीफाई ओटीपी पे क्लिक करके मोबाइल नंबर को वेरीफाई कर लीजिएगा। मोबाइल नंबर दोस्तों वेरीफाई करने के बाद अब देखिए आपकी सारी जानकारी कुछ इस प्रकार से शो करेगी जो अभी भी आपने पूरा डिटेल भरा है, जिसको कि बहुत अच्छे से ध्यानपूर्वक पढ़िएगा, सब सही है कि नहीं। उसके बाद सबमिट का बटन दिखेगा, सबमिट पे क्लिक करेंगे, यहाँ फाइनल सबमिट का पॉपअप आएगा, फाइनल सबमिट के ऑप्शन पे क्लिक कर देंगे। फाइनल सबमिट करते ही दोस्तों यहाँ से ओके कर दीजिएगा। अब देखिए आप आ जाएंगे पेमेंट के ऑप्शन पे, पे नाउ के ऑप्शन पे क्लिक करेंगे पेमेंट करने के लिए। उसके बाद देखेंगे यहाँ से किसी एक बैंक को सिलेक्ट कर लेंगे, चारों बैंक है तो अपने अकॉर्डिंग यहाँ पे किसी एक बैंक को सिलेक्ट कीजिएगा। अब देखिए यहाँ पे पे नाउ का फिर ऑप्शन आएगा, क्लिक करके यहाँ पे पे नाउ पे क्लिक कर देंगे। अब यहाँ पे देखेंगे आपको पेमेंट का गेटवे मिल जाएगा एसबीआई का, जो कि नेट बैंकिंग है, यूपीआई है, तो क्रेडिट कार्ड से भी है, तो जिससे सूटेबल होगा, आसान होगा, उससे पेमेंट कर देंगे। उसके बाद पेमेंट सक्सेसफुल जब हो जाएगा तो आपको रिडायरेक्ट करेगा प्रिंट आउट के लिए, अपना प्रिंट आउट ले लीजिएगा और आपका फॉर्म कंप्लीट हो जाएगा। तो आशा करूंगा दोस्तों वीडियो समझ में आपको आई होगी, तो वीडियो को लाइक कीजिएगा, चैनल पर नए होंगे तो सब्सक्राइब कर लीजिएगा और इसे अपने ज़रूरतमंद दोस्तों में शेयर भी कीजिएगा। तो मिलते हैं किसी नेक्स्ट वीडियो में, तब तक के लिए जय हिंद और बाय दोस्तों, thank you for watching.